Hello everyone, welcome back to my channel. और आज मेरा पूरा सेटअप चेंज है क्योंकि आज मैंने सोचा मेरे 200 सब्सक्राइबर्स हो गए हैं, so I thought let's try something a different thing और कुछ डिफरेंट नया ब्लॉग करते हैं। I thought हमेशा DIYs हो गए और टिप एंड ट्रिक्स हो गए, आज मैंने सोचा क्यों ना आज cooking Vlog बनाया जाए। सो अभी मॉर्निंग के 11 o'clock हो रहे हैं और बहुत कुछ इंटरेस्टिंग है जो मैं बनाने वाली हूँ। नॉर्थ के लोगों में शायद खाया होगा, शायद नहीं खाया होगा, पर साउथ में is very famous. It's a very simple and easy recipe. I am sure this recipe होना आपको अच्छी लगेगी। So keep watching. सो मैं बनाने जा रही हूँ पट्टू, और जिसके लिए हमें चाहिए रेडीमेड या जैसा भी आप चाहें इडली डोसा का बैटर। मैंने यहाँ पे रेडीमेड लिया है, अगर आप चाहें तो आप घर पे भी बना के इसको यूज़ कर सकते हैं। एक प्याज और हरी मिर्च। हरी मिर्च completely up to your taste है, अगर आपको तीखा खाना है तो आप इसको 4-5 जितने बढ़ा सकते हैं, और एक नॉर्मल एवरेज टेस्ट रखना है तो आप 1 या 2 भी रख सकते हैं। तेल अच्छे से हीट हो गया है, इसमें मैंने डाला है करी पत्ता और इसमें डालना है राई। इन दोनों को अच्छे से गर्म होने देना जब तक कि इसमें से ये जो आपका राई है इसको अच्छे से क्रैक होने देना है। सो ये अच्छे से क्रैक हो गया है, गर्म हो गया है, और अब मैं डालूंगी इसमें थोड़ी सी हींग, चुटकी भर। और उसके बाद मैंने प्याज को अच्छे से चॉप कर लिया है, प्याज और हरी मिर्च को, और इनको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने देना है इस तरीके से। मैंने इसको लो सिम पे कर दिया है और इसको अभी ऑलमोस्ट 5 से 6 मिनट तक इस तरीके से कुक होना है। जब ये ऑलमोस्ट ट्रांसपेरेंट हो जाए, ट्रांसलूसेंट हो जाए और ये गोल्डन फ्राई हो जाए, उसके बाद आगे का स्टेप करना है। सो अभी इसको अच्छे से फ्राई होने देना है। और इसको ना आप किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हो, आप चटनी के साथ हो गया, सॉस के साथ, और ये मॉर्निंग और इवनिंग दोनों ही स्नैक्स बन सकते हैं। मेरे जो सो ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं और अब इसमें सिर्फ एक चीज़ डालनी है, वो है नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हो इस तरीके से।
सो आपका मिर्च और प्याज दोनों फ्राई अच्छे से हो गए। अब इसको बैटर में इस तरह से डाल देना है और आप चाहें तो बैटर में अपने हिसाब से इसमें नमक डालें, क्योंकि आप ऑलरेडी इसमें नमक डाल चुके हो, तो आप इसमें नमक थोड़ा सा देख के डालें। सो इस तरीके से अच्छे से इसको मिक्स करना है। और अब इसमें मिला रही हूँ मैं चुटकी भर नमक, क्योंकि इसमें पहले से मैं नमक डाल चुकी हूँ। सो अब इसका है फाइनल स्टेप, इसको कैसे बनाना है। मैंने इसका ये सांचा है जो आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, इसको पट्टू वाला सांचा बोलते हैं। मैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगी ताकि आपको सर्च करने में ईजी हो जाए। अब क्या करना है, इसमें थोड़ा सा ऑयल। सो अभी हमें जितने भी इसमें इस तरह से सांचे हैं उन सब में आपको सर्कल्स में थोड़ा थोड़ा सा ऑयल डालना है ताकि ये जो पेस्ट आप डालो तो उसमें चिपके नहीं। और ये ऑलमोस्ट कुछ मिनट कुछ सेकंड में ये हीट हो जाएगा। आप चाहें तो अभी इस टाइम पे इसको हाई फ्लेम पे भी रख सकते हैं ताकि ये जो ऑयल है जल्दी से गर्म हो जाए। और मैंने इसको अभी हाई फ्लेम पे ही रखा हुआ है तो कुछ सेकंड में ये ऑलमोस्ट हीट हो जाएगा। ये ऑलमोस्ट हीट ही हो गया है, बट कुछ सेकंड और। सो ये हीट हो गया, इसमें से धुआं निकलने लगा है और मैंने इसकी जो फ्लेम है वो सिम पे कर दी है। और अभी एक स्पून के हेल्प से इसको इस तरीके से इसमें डालना है। तो इसको बनने में ऑलमोस्ट 3 से 4 मिनट लगते हैं क्योंकि ये लो फ्लेम पे है और ये ताकि जले नहीं तो आपको इसको बहुत ही इसको मॉनिटर करना पड़ता है। आपको हर 2 से 1.5 मिनट के बाद इसको आपको पलट के देखना पड़ेगा ताकि जो नीचे का जो ये है वो जले नहीं। अभी तो सिर्फ मैंने डाला है तो it will take some time. तो अभी जब आप देखोगे ऊपर अभी इस तरीके से हो रहा है और अभी कुछ सेकंड के बाद ये ऊपर से भी फ्लैट हो जाए, सिकने लगेगा। इसको हमेशा और हमेशा आप इसको लो फ्लेम पे ही करना है। अगर हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये नीचे का जो है वो जल जाएगा और फिर टेस्ट ख़राब हो जाएगा। देखिए अब इसमें ना बबल्स आने लगे हैं तो इसका मतलब है नीचे का जो पोर्शन है वो सिकने लगा है। अब इसको सिर्फ फ्लिप करना है। आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ेगा ताकि आपका हाथ ना जल जाए।
इसका सेकंड सरफेस है उसको भी सेम तरीके से सेकना है। इसको लो फ्लेम में आपको इसको अगेन इस तरीके से करना है। तो ये ऊपर से बहुत क्रिस्पी है, आपकी जो बनने के बाद इसको ऐसा दिखना चाहिए। अगर इससे कम <coughs> सो ये बनके ऑलमोस्ट रेडी हो चुके हैं। अगर इससे लेस कुरकुरा दिखाई पड़ेगा it means वो आपका बना नहीं और जब आप खाओगे तो वो पका नहीं होगा। तो I would suggest you, जब तक ये वाला कलर ना आ जाए आपके एक साइड पे तब तक आप इसको समझिए नहीं कि ये बना हुआ है। सो ये देखिए, अभी देखिए कच्चा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सी अभी इस पूरी तरीके से ये बने नहीं है और देखिए बनने के बाद काफ़ी इनका साइज जो है इंक्रीज हो जाता है। सो मैंने अभी पलट के देखा है, ये ऑलरेडी देखिए इसका जो कलर है नीचे का वो ऑलमोस्ट सेम आ चुका है। सो अभी ऑलमोस्ट रेडी है, आप गैस बंद कर देनी है और इसको आप प्लेट में इस तरह से निकाल लें। सो ये मेरा बनके रेडी हो गया है और इसको मैं चटनी या सॉस के साथ खा सकती हूँ। सो अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इसकी रेसिपी को आगे फॉरवर्ड करें और प्लीज़ मुझे कमेंट करें ये कैसा लगा खाने में। So thank you so much for watching. और अगर आपने मेरा चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और please like my video and comment. Thank you so much for watching. Bye.